प्यूबर्टी यानि यौन अवस्था बच्चे के बढ़ती उमर का एक एहम पड़ाव होता है। करेंगे लड़कियों में होने वाले प्यूबर्टी चेंजेस और उनसे रिलेटेड हेल्थ इश्यूस के बारे में। लड़की के शरीर में आता है वो है स्थनों का विक्सित होना। स्थन मतला ब्रेस्ट। ब्रेस्ट की डिवलप्मेंट आठ से नो साल में शुरू हो जाती है। ब्रेस्ट इस वक्त मुलायम और चुभन भी दे सकती है। कभी कभी एक ब्रेस्ट दूसरी ब्रेस्ट से बड़ी या छोटी भी नजर आ सकती है। बट ये नॉर्मल है। एक बार ब्रेस्ट पूरी डिवलप्म हो जाए तो उसके बाद ये चुभन जैसे दर्द और जो साइस में चेंज है वो खतम हो जाता है। हम scientific term में इस ब्रेस्ट डिवलप्मेंट को टिलार के बोलते हैं। उसके बाद जो next step आता है वो होता है एड्रीनाग की। इसका मतलब है बालों का private parts पे आना। हमारे armpits पे और private parts में जिने हम scientific term में लेविया बोलते हैं उस पर बाल आने शुरू हो जाते हैं। टिलार के और एडिनाके के बाद लड़कियों में ग्रोथ स्पर्ट आता है, जिसमें लड़कियों की हाइट इंक्रीज होती है. ये हाइट कुछ सेंटिमेटर्स थोड़े महीने में बढ़ जाती है. लड़की की शरीर में अन्य चेंजिस पे आते हैं, जैसे हिप्स का चौड़ा होना, फैट डिपॉजिट होना, ये फैट थाइस और अपर आम्स पे डिपॉजिट होता है, और एक लड़की का शरीर और अरत की शरीर में चेंज होता है. इसके बाद जो लास्ट और सबसे इंपोर्टन पार्ट है प्यूबर्टी का वो है मेंसुरेशन, जिसका मतलब है पीरियट्स, मासिक थर्म. इसमें लड़की को हर महीने चार से पांच दिन के लिए ब्लीडिंग होती है और यह क्रिया 28 से 30 दिन के बाद रिपीट होती है. तो लड़की के ब्रेन से कुछ हॉमोन्स होते हैं. यह हॉमोन्स जाके ओवरी, जिसको हम अंडे धानी भी बोलते हैं, उसके उपर जाके अक्ट करते हैं. और ओवरी दो मादा हॉमोन्स, इस्टरुजन और प्रजिस्ट्रोन बनाती हैं. ये estrogen और progestron गर्बाशे में जाके उसकी अंदर की lining को मोटा करते हैं और उसे गर्बधान के लिए prepare करते हैं फिवर्टी के बाद ओवरी से हर महीना एक यानिकी अंडा भी produce होता है ये अंडा अगर आदमी के शुक्रानों से मिले तो pregnancy ठहर सकती है लेकिन अगर ये ना हो तो uterus की जो परत बनी थी वह तोटके bleeding की form में वजाइना से बाहर आ जाती है इसे हम मासिक धर्म बोलते हैं और ये हर महीने होता है menstruation के फक्त लड़कियों को अपनी साफ सफाई का ध्यान रखना बहुत जरूरी है इसे हम menstrual hygiene बोलते हैं हम कुछ चीजों का ध्यान रख सकते हैं जिससे लड़कियां कई बीमारियों से बच सकती है जैसे कि जब periods होते हैं तो हमें sanitary pad दिन में at least 3-4 बार change करना चाहिए sanitary pad को change करने से पहले और वाद में हातों खाध होना बहुत जरूरी है हमें उन दिनों में daily स्नान करना चाहिए हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि हम sanitary pad खुले में नहीं फैंक रहे हमें एक अखभार के टुक्रे में उन्हें लपेट के close dustbin में फैंकना चाहिए हमें अपनी वजाएना को clean और dry रखना चाहिए जादा साबूल या किसी तरह क्या perfume या deodorant का इस्तमाल नहीं करना चाहिए अगर हम इन सब बातों का ध्यान रखी तो हम बिमारियां जैसे की वजाएना का infection, uterus का infection, urinary bladder जो की पिशाप की थेली होती है उसके infection से बच सकते हैं कभी-कभी ये infection भयानक रूप भी ले लेते हैं जैसे की infection ट्यूब तक फैल सकता है और infertility जिसका आर्थ होता है बांचपन वो भी करवा सकता है इसी करके अपने शरीर का ध्यान रखना इन दिनों में बहुत जरूरी है लड़की को अगर कोई भी problem हो रही है जैसे नीचे से गंदा पानी छूट रहा है या पिशाप की कोई दिक्कत हो रही है तो उसे बेजी जब अपने बड़ों से या स्कूल में अपनी टीचर से बात करने चाहिए पेरेंस और टीचर को जाग रूप रहना चाहिए और उन्हें बच्चों को टाइम टाइम पे अवेर करते रहना चाहिए तो हमने देखा कि प्यूबर्टी क्या है प्यूबर्टी में होने वाले चेंजिस क्या है और इनसे हम कैसे डील कर सकते हैं जब हम अगली बार मिलेंगे तो हम दूसरे टॉपिक के उपर डिस्कास करेंगे तब तक के लिए थैन्ने बात